सुनाओ पेटीएम लिमिटेड अब देखिए तीन सौ बावन रुपये पंद्रह पैसे का प्राइस है और आज सुबह नौ बजे की तरफा यहाँ पर Q4 के नंबर्स आ गए थे मार्केट ओपन होने से पहले। और आप देखेंगे कि stock जो है वो ग्रीन में वर्क कर रहा है, जबकि लॉस हुआ है फिर भी यहाँ पर जो है लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ये ग्रीन में वर्क क्यों कर रहा है, stock है लोअर सर्किट पर क्यों नहीं है। इसका एक बड़ा रीजन है, लेकिन उस रीजन से पहले आप देखिए कि अर्निंग पर शेयर जो है वो कितने से मिस हुआ है, 13.47% से मिस कर गया है इस बार भी। तो पेटीएम के stock में ना चेंज चली जा रही है, प्लस माइनस फिर प्लस फिर माइनस, कुछ इस तरीके से यहाँ पर चल रहा है। खैर यहाँ पर जो है एक लेटर आपके लिए आया है अगर आप शेयर होल्डर हैं पेटीएम के, और यहाँ पर शंकर शर्मा ने, माफ़ कीजिए विजय शेखर शर्मा ने यहाँ पर काफ़ी कुछ कहा है। तो अभी फिनटेक के अंदर अगर आप देखें तो पेटीएम सागा एक बड़ा नाम है, लेकिन ये गिरावट क्यों नहीं stock में? ऐसे हाल में तो खस्ता हालत में stock जो है वो दो सौ रुपये या उससे भी नीचे का हो जाना चाहिए। ये पॉजिटिविटी किस तरीके से आ रही है? वेल, जो पेटीएम के अंदर इतनी बड़ी गिरावट हुई है वहाँ पर आपको पहले ही से कहा जा रहा था कि ये जो Q4 आएगा वो लॉस मेकिंग होगा और लॉस बढ़ेगा। सो दैट ये सारी चीज़ें जो है वो पहले से कैलकुलेटेड थी, लोगों को पहले से पता था कि यहाँ पर जो है लॉस निकल कर आएगा इस क्वार्टर में और आगे भी कुछ क्वार्टर जो है वो काफ़ी खतरनाक होने वाले हैं। सो दैट पहले से ही अनुमानित था stock, इसीलिए आप देखेंगे 800 से करेक्ट होकर आज कहाँ पर है, तो वो पहले से ही यहाँ पर जो है फैक्टर इन कर चुका है stock. अब यहाँ पर गिरावट की कोई गुंजाइश नहीं थी, यहाँ पर सिंपल सी बात, तो ये पहले से ही जो है वो यहाँ पर तय था। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे टोटल इनकम जो है वो निकल के, टोटल इनकम का मतलब revenue from operation plus other income तेईस सौ अट्ठानवे करोड़ की, जो कि क्वार्टर दर क्वार्टर काफ़ी डाउन है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 2464 से गिरकर 2398 करोड़ का यहाँ पर जो है टोटल इनकम निकल के आई है। क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर बहुत डाउन है, 2999 से 2398 करोड़ का यहाँ पर जो है वो सीधा सीधा अपने को देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर आप बात करेंगे तो लॉस जो है वो यहाँ पर हुआ है 534 करोड़, यानी कि 536 करोड़ रुपए, और उसमें थोड़ा सा एडिशन है तो वो 550 करोड़ रुपए का लॉस चला जाता है, जो कि यहाँ पर दिखता है। अब जो ई एस ओ पीज हैं या बाकी वगैरह वगैरह वो एक अलग बात है, बट अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको क्या देखने को मिलता है, हालांकि जो 534 करोड़ का जो लॉस है उसके अंदर भी एडिशन है, इस बात को भी समझिएगा। अगर टैक्स एक्सपेंसेस को कट करके ही सिर्फ आप देखेंगे तो वो थोड़ा सा ठीक ठाक दिखेगा, बट उसके बाद एक और यहाँ पर जो है एक लॉस मेकिंग फिगर आई उसके अंदर। तो अभी यहाँ पर देखिए कितना भी कुछ भी हुआ हो, लेकिन सीधी सी बात है यहाँ पर लॉस बढ़ा है, जो कि हमें पहले से पता था, इसीलिए stock जो है वो नेगेटिव रिएक्ट नहीं किया, हल्का फुल्का किया, बट यहाँ पर जो है कवर हो गया। यहाँ पर अगर आप देखें तो अब जो ईपीएस है वो माइनस नाइन के चला गया और ईयरली अगर आप देखेंगे तो माइनस ट्वेंटी टू है। तो कुल मिलाकर ये बात थी। अब stock जो है वो 350 352 पर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर अगर आप देखें तो जो पहले की जो दिक्कतें थी उनसे उभर कर तो आया पेटीएम, कंपनी तो उभर के आई, बट एक्चुअल में stock जो है वो, वो अभी तक यहाँ पर जो है रिकवर की तैयारी नहीं हो रही है, क्योंकि हमारे पास एक क्लियर विजन नहीं है कि कितना ये जो चीज़ें हुई हैं वो कितना डैमेज करेंगी। एक सिर्फ और सिर्फ ये बात नहीं है, बात ये है कि जियो जो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज है वो एंटर कर रही है। लोगों का मानना था, जो खबरें ऐसी चली, अब देखिए बात उठेगी तो यहाँ पर जो है बढ़ेगी तो आई, तो यहाँ पर ना लोगों ने एक अनुमान लगाना स्टार्ट कर दिया कि जियो फाइनेंशियल की वजह से यहाँ पर जो है आरबीआई को इतना हार्ड स्टेप लेना पड़ा। चलो ठीक है, उससे भी और आगे बढ़कर अगर आप देख रहे हैं एक और बात चलिए, जियो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर किस में उतर रही है, ब्रोकिंग के बिजनेस में। ठीक है, अभी आपने सेबी को क्या कहते हुए देखा कि सेबी अब ब्रोकर्स की नीड नहीं पड़ेगी ये वगैरह वगैरह। तो लोग अब यहाँ पर क्या अनुमान लगा के देख रहे हैं कि देखिए जियो फाइनेंशियल सर्विसेज किस तरीके से आ रही है और सेबी ने देखिए आज के टाइम में ये बदलाव लेकर आए हैं डायरेक्ट बेनिफिट पहुंचाने की। तो वो बात है, तो जो खबर आती है और ऐसी खबर आई तो बात तो उठेगी, सीधी सी बात है। बट अभी भी अगर आप देखें तो मेरा अभी भी इसके अंदर एक ही मानना है कि जो पेटीएम जो है वो आईटी अपना संभाल ले। सबसे बढ़िया यहाँ पर जो है आपका जो सबसे बड़ा कारोबार है, देखिए सबसे बड़ा कारोबार जो था वो लोन का ही है, सीधी सी बात, उस पर डेंट ना आने थे, तो वो एक सबसे बड़ी बात है। अब आरबीआई ने पहले से ही यहाँ पर जो है पचास हज़ार या कुछ समथिंग के आसपास के जो फिगर है उस पर यहाँ पर जो है डाउट क्रिएट कर दिए थे, तो यहाँ पर जो है बड़े लोन ही दे सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर देखें तो छोटे लोन में तो दिक्कत है। और यहाँ पर जो एक इंटरेस्ट है वो छोटे लोनों से ज़्यादा है, मतलब अगर आप देखें तो बड़े लोन कितना ही लेने आते हैं पेटीएम से, छोटे जो हम लोग हैं पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार का ले लिया भाई, तो इतना इतना यहाँ पर चलता है, तो वो एक बढ़ोतरी होती रहती है। देख किस तरीके से यहाँ पर जो है एक तेज़ी बढ़ रही थी, तो वो आपको समझ में आना चाहिए। तो ये एक ना चार्मिंग बिजनेसेस है। बाकी यूपीआई का जब ट्रांजैक्शन लगेगा, वैसे तो यहाँ पर जो है आपके रिचार्ज पर अब डेढ़ दो रुपये कटने लगे हैं, आप देखें फ़ोन पे या कुछ पे तो डेढ़ दो रुपये अब यहाँ पर जो है लगने लगा, पहले नहीं लगता था, अब लगने लगा। जैसे गूगल पे आप देखेंगे तो ओपन हो गया है। तो धीरे धीरे जो मैं आपसे बात कर रहा था कि यूपीआई के ट्रांजैक्शन पर भी जो बड़े ट्रांजैक्शन जैसे दस हज़ार का हो गया, पाँच हज़ार का हो गया, उस पर थोड़े से चार्जेस जो हैं वो लगेंगे। आगे चलकर ये होगा हंड्रेड एंड परसेंट, यहाँ पर फ्री नहीं रहने वाली, फ्री का माल नहीं बटेगा, आप ध्यान रखिएगा। उस दिन इन स्टॉक्स की चांदी होगी क्योंकि ये भरमार कमाएंगे। अब आप अगर आप देखें तो दो सौ एक पॉइंट अट्ठासी की बुक वैल्यू है और अब यहाँ पर वन पॉइंट सेवेंटी थ्री टाइम यहाँ पर जो है price to book value stock काम कर रहा है, ज़्यादा कुछ बचा नहीं है। बट आप देखें अभी भी सवाल यही होगा कि चलो ठीक है, क्यू फोर यहाँ पर जो है ऐसे निकल गए, क्या ये stock दो हज़ार जाने वाला है या हज़ार जाने वाला है या बीस रुपये आने वाला है, सौ रुपये आने वाला है, क्या होने वाला है? देखिए ये फ्यूचर है, अनप्रिडिक्टेड है। अब जब रिजल्ट ही ऐसे आएंगे और आते रहेंगे, लगातार कैंडल जो है वो डाउन जाती रही, तो stock कहाँ से बेटर परफॉर्म कर पाएगा? एक ये बात है या नहीं है? आपके जो मेन कॉम्पिटिटर हैं आप उनकी वैल्यूएशन देख लीजिए। इवन आप देखेंगे तो फ़ोन पे भी अभी स्टॉक ब्रोकिंग में एंटर कर चुका है, ठीक है। आसान है इन कंपनियों के लिए करना, इतना बड़ा यूज़र बेस है और नाम हो चुका है शेयर मार्केट नाम से यहाँ पर जो है उन्होंने ओपन कर दिया। बट फिर भी अगर आप देखें तो यहाँ पर ना आप ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हज़ार, दो हज़ार, बीस, सौ। अगर ये नंबर्स कुछ ऐसे ही आते रहेंगे, प्रॉब्लम्स और बढ़ेगी, तो यहाँ पर सौ, बीस, दो सौ, ये क्या बड़ी बात, आप दो सौ के तो बिल्कुल दायरे में खड़े हैं, ठीक है ना। तो वो बात है, तो ये आप छोड़ दीजिए, आप ये देखिए कि क्या आप ग्रो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर कंपनी ग्रो करेगी तो यहाँ पर होगा। हालांकि बस मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि जो दो हज़ार रुपये का प्राइस था पेटीएम का, हज़ार रुपये का प्राइस था, ये महंगे प्राइसेस थे, सिर्फ बांटी जा रही थी रेवड़ी कि लीजिए आप भी ले लो और तुम भी ले लो, तुम भी थोड़ा सा यहाँ पर जो है चक्कर देखिए इसे, और वो यहाँ पर जो है उल्टा पड़ गया। बट जो तीन सौ रुपये का प्राइस है वो एक यूज़र बेस देखिए अगर आप, इसके साथ साथ आप देखेंगे कि पेटीएम का जो वर्क है, ठीक है आज दिक्कतें हैं लेकिन ये सही तो होंगी। आप पेटीएम को ऐसे नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते कि अचानक से पेटीएम बंद हो जाएगी, ये तो नहीं होने वाला, इतना तो आप समझिए, क्योंकि इतना बड़ा पेमेंट यहाँ पर सर्विस यहाँ पर करवाते हैं और वो अचानक से बंद हो जाए, इंडिया के लिए काफ़ी ख़राब मैसेज जाएगा। तो इस बात को भी आपको जो है ध्यान रखना है। तो वो तीन सौ रुपये पर प्राइस अच्छा लग रहा है, बट ये जो प्राइस है ना ये खतरनाक थे। और आज के टाइम अगर आप देखें तो डेढ़ लाख करोड़ का मार्केट कैप था, आज बाईस हज़ार एक सौ नब्बे करोड़ का मार्केट कैप है। कौन सा बढ़िया लग रहा है, ये वाला बढ़िया लग रहा है वैल्यू के हिसाब से, या ये ठीक लग रहा था, तो वो आपको समझना है। यहाँ से ना अब ये आपको देखना है कि पेटीएम क्या आपके लिए ठीक है, क्योंकि दो हज़ार के कंपैरिजन तो तीन सौ पचास का भाव तो ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ से गिर नहीं सकते। बिल्कुल अगर सेल्स यहाँ पर नहीं रुक रही है, नीचे जा रहा है, बिजनेस का कोई यहाँ पर विजन स्ट्रॉन्ग नहीं देखने को मिल रहा है, सो दैट कंप्लीटली आप ये कह सकते हैं कि ये तीन सौ भी तोड़ेगा, दो सौ भी जाएगा और उससे नीचे भी जा सकता है, सीधी सी बात। एक और बात कि म्यूचुअल फंड्स थोड़े से यहाँ पर जो है पैसे इन्फ्यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप देखें तो शेयर से यहाँ पर बढ़ा रहे हैं मिरई, सबसे बड़ा पैसा लगा है जो म्यूचुअल फंड में वो मिरई एसेट का लगा है पेटीएम पर। अब यहाँ पर जो है भाई साहब जो है वो लगातार इंक्रीज कर रहे हैं धीरे धीरे अपने शेयर्स को। आप जनवरी का पैटर्न देखेंगे, फरवरी का देखिए, मार्च का देखिए, अप्रैल का देख लीजिए, तो आपको समझ में आएगा। तो धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ा तो रहे हैं क्योंकि पैसा फंसा है, एवरेज तो करना ही पड़ेगा, ऊपर का रुपया रखा है भैया। एक और बात, क्या आप बॉटम पकड़ सकते हैं? बॉटम बॉटम पकड़ सकते हैं बिल्कुल, चांसेस होते हैं फिफ्टी फिफ्टी के, लेकिन क्या यहाँ पर चांसेस हैं पता नहीं। अगर ये तीन सौ रुपये का लेवल टूट गया तो आप समझ लीजिए कि बॉटम अभी बना नहीं है, और तीन सौ रुपये जब तक टिका रहा तो समझिए शॉर्ट टर्म बॉटम बना हुआ है, हम थोड़े से सेफ हैं, बस इतना ही है। डिलीवरी परसेंटेज तो ठीक ठाक है। पेटीएम के रिजल्ट से पहले खरीदारी कहीं ना कहीं होके गई थी कल की डेट में, दो परसेंट ही stock ऊपर था, लेकिन आप देखो तो जो एक वॉल्यूम है और डिलीवरी परसेंटेज वो आपको बता रहा है कि कल खरीदारी होकर गई थी। खैर इसको छोड़िए, पेटीएम सागा है ये, लेकिन नए लोगों के लिए कहीं ना कहीं अब इंटरेस्टिंग हो चुका है पेटीएम, इसमें कोई शक की बात नहीं है। एज अ रिटेल इन्वेस्टर और एज अ यहाँ पर जो है, जो मैं चला रहा हूँ इस चीज़ को और जो आपके व्यूज़ हैं उससे मुझे समझ में आ रहा है कि इस भाव पर रिटेल जो निवेशक है वो काफ़ी इंटरेस्टेड है इस stock को लेकर। और हो भी क्यों ना, क्योंकि पेटीएम किसके पॉकेट में नहीं है। बात सबसे बड़ी यहाँ पर ये आ जाती है। हम अमेरिकन कंपनी को देखते हैं, जब पता है प्रॉब्लम क्या हुई, प्रॉब्लम इनका ये दिक्कत नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि ये इतनी हैवी वैल्यूएशन पर लेकर आए थे ना इस जगह कि चूतिया काट दिया था सबका। डेढ़ लाख करोड़ की वैल्यूएशन आप समझिए कैसे आप यहाँ पर जो है कर रहे हैं। इससे बढ़िया मैं टाटा स्टील में लगा दूँ इतना रुपया, ठीक है ना, वहाँ मजबूती तो दिखाई देगी कम से कम। तो वो चीज़ है, लॉस मेकिंग कंपनी है, इतना बड़ा नेट सेल भी नहीं है, फिर भी आप जो है डेढ़ लाख करोड़ का यहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ कि पेटीएम जो है वो हर एक के पॉकेट में डला हुआ है। तो उस पॉकेट का आपने बेनिफिट कैसे उठाया? क्या आप यहाँ पर जो है रिलायंस को पीछे छोड़ दिए या किसी और को पीछे छोड़ दिए? तो वो एक बात आ जाती है, वो एक ना बिल्कुल क्लियरिटी नहीं थी वहाँ पर, वो यहाँ पर जो है होता हुआ देखा। सो दैट ये, ये ना बहुत ही दिक्कत भरी बात थी पेटीएम के लिए। फिलहाल देखते हैं, अब वो ये तो अभी ये पाँच सौ का प्राइस है, मैं दो हज़ार की बात कर रहा हूँ, इक्कीस सौ रुपये। फिलहाल अगर आप देखें तो क्या है, अभी है भैया तीन सौ अठहत्तर का लेवल इंपॉर्टेंट, क्योंकि हम मूविंग एवरेजेस से काफ़ी नीचे, ठीक है। बेस क्या है, बेस है आपका तीन सौ रुपया, ये टूटा समझो गया, ये आप कह सकते हैं, ठीक है। धीरे धीरे हल्का हल्का सपोर्ट मिल जाता है, ट्रेडिंग होती नहीं है, थोड़ा बहुत इधर उधर इधर उधर चल रहा है पेटीएम के जैसे तैसे, बट अभी भी स्टिल जो ट्रेंड लाइन जो टूटी है पेटीएम की, वो बॉस तीन सौ अठहत्तर, तीन सौ अस्सी इधर इर्द गिर्द के आसपास से वो ट्रेंड लाइन गुजरती, तो वो आपके लिए एक रेजिस्टेंस भी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तीन सौ अठहत्तर आपको क्रॉस करना ज़रूरी है, तीन सौ अस्सी, तीन सौ पचासी जो भी हो आपका जो ट्रेंड लाइन ये गुजर रही है, इसको भी क्रॉस करना इंपॉर्टेंट है। नहीं कर पाएंगे सेलिंग आ जाएगी, लेकिन स्ट्रॉन्गनेस कब देखिएगी कि हम इर्द गिर्द क्लोजिंग हो रहे हैं, भले ही सेलिंग आ रही हो लेकिन हम उस ट्रेंड लाइन के क्लोज हो रहे हो आराम से और धीरे धीरे वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, तब स्ट्रांगली यहाँ पर आप कह सकते हैं कि यस यहाँ पर अब ब्रेकआउट होने वाला है। अदरवाइज वहाँ से ही सेलिंग आएगी। ये तीन सौ अठहत्तर, ये आपका यहाँ पर ट्रेंड लाइन, यहीं से सेलिंग आएगी और stock जो है वो फंसा रहेगा कुछ दिनों के लिए यहीं पर। तो कुछ इस तरीके से पेटीएम के stock में फ़िलहाल कुछ दिख नहीं रहा है, अगर आप देखें तो कुछ है नहीं, कुछ ऐसा नहीं है कि बवाला कट जाए, ये आप बात समझिए। बस यहाँ पर ये है कि पैसे आ रहे हैं, अपनी सैलरी है या कुछ भी कमाई है, अगर लग रहा है तो थोड़ा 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 करके महीना महीना अपना इकट्ठा कर लो। अगर अच्छा लग रहा है कि नहीं मेरे पेटीएम ऐप का जो है उसका stock मेरे पोर्टफोलियो में होना चाहिए, सो रेट ये ठीक है, ये ठीक है, बट वो रिस्क फ्री नहीं होगा, रिस्क फिर भी होगा, क्योंकि आप जानते हैं न्यू एज कंपनियों में जो रिस्क है वो ख़त्म नहीं होता अभी आसानी से, जब तक ये अच्छी खासी पोजीशन पर ना आ जाए तब तक। अब पेटीएम जैसी कंपनी में क्या रिस्क खत्म हो जाएगा? नहीं होगा निवेशक का। पेटीएम कंपनी चलती रहेगी, बट निवेशक का यहाँ पर क्या होगा, ये एक सबसे बड़ी बात होती है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, या खुद की स्टडी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपका कहना है इसको कमेंट सेक्शन में कहिए और अब देश में वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।